PREM SANATAN TV में आपका फिर से स्वागत है। यूँ तो आम तौर पर मनुष्य अपने अपने इष्ट देवता की पूजा करता है, किंतु जब उसके सामने समस्याएँ आती हैं या उसके काम नहीं बनते हैं तो मन भटकता है कि वह किसकी पूजा करे जिससे उसके सारे काम बनने लगें। आज हम आपको बताएँगे कि आप अपनी नियमित पूजा में इष्ट की पूजा के साथ-साथ किस दिन किस देवता की पूजा करें। यह बेहद महत्वपूर्ण बात है कि प्रत्येक दिन के लिए एक देवता निर्धारित है। यदि आप दिन के हिसाब से उस दिन उस देवता की पूजा भी प्रारंभ कर देते हैं तो आपके सामने समस्याएँ नहीं आएँगी और समस्याएँ आएँगी तो यथाशीघ्र उनका निस्तारण हो जाएगा। इसलिए इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा।
अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नीचे दिए गए बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ ताकि आपको हमारे वीडियोस जल्दी से जल्दी प्राप्त हो सकें। आपके लाइक, शेयर और कमेंट हमारा उत्साहवर्धन करते हैं।
ये शिकायत आमतौर पर सुनने को आती है कि मैं इतनी पूजा पाठ करता हूँ, उसके बाद भी भगवान मेरी सुनता नहीं। सच यह है कि भगवान सब कुछ देखता भी है और सुनता भी है। इसलिए कहा गया है कि आप पूजा के साथ-साथ अपने कर्मों पर विशेष ध्यान दें, क्योंकि भगवान आपको आपके कर्मों के हिसाब से ही फल देता है। फिर भी ईश्वर को मानने और रिझाने के लिए हमारे धर्म में दिन के हिसाब से भी देवताओं का चयन किया गया है, यानी किस दिन किस देवता की पूजा करने से आपका मनोरथ पूर्ण होगा, यही आज हम आपको बताएँगे। यहाँ हम ये नहीं कहेंगे कि आप जो भी पूजा कर रहे हैं उसे बंद कर दें, बल्कि हम ये कह रहे हैं कि आप जो भी पूजा करते हैं, जिसे भी अपना इष्ट मानते हैं, उसे उसी प्रकार से पूजा करते रहें। बस अपनी उसी पूजा में दिन के हिसाब से उस देवता की पूजा को और सम्मिलित करते जाइए, चमत्कार आपके सामने होगा। सात दिनों में सात देवों की पूजा का विधान बताया गया है। हम आपको क्रम वाइज बताएँगे किस किस दिन किस देवता की पूजा को और शामिल करना है। रविवार को आप अपनी पूजा में सूर्य देवता की पूजा आराधना प्रारंभ कर दें, यानी सर रविवार को सूर्य को जल अवश्य दें। सोमवार को भगवान शिव की पूजा और शिवलिंग पर जलाभिषेक अवश्य कर दें। मंगलवार को हनुमान जी की पूजा, उनका दर्शन, हनुमान चालीसा या बजरंग बाण का पाठ अवश्य कर लिया करें। बुधवार को गणेश जी के लिए निर्धारित है। बुधवार को, को आप गणेश जी की पूजा अवश्य करें और उन्हें दुर्वा समर्पित करें।
गुरुवार का दिन भगवान विष्णु का की पूजा का विधान बताया गया है, इसलिए अतः गुरुवार भगवान विष्णु की पूजा अवश्य किया करें। शुक्रवार को मां लक्ष्मी की पूजा अवश्य किया करें, उन्हें लाल गुलाब भेंट करें, सफेद मिठाई का भोग लगाएं और मां लक्ष्मी की आराधना करें। शनिवार को शनि देव की पूजा कर सकते हैं, तेल का दान करें या काल भैरव के मंदिर में जाकर काल भैरव के दर्शन करें और काल भैरव की पूजा करें। अगर आप अपनी दैनिक पूजा में इन सात दिनों में सात देवों की पूजा को भी सम्मिलित कर लेते हैं तो आपके सभी मनोकामनाएं, सभी कार्य पूर्ण होंगे। कुछ दिन करके देखिए, चमत्कार आपके सामने होगा। अगर ये कार्यक्रम आपको अच्छा लगा तो इसे शेयर जरूर करिएगा, लाइक करिएगा, कमेंट्स करिएगा। देखते रहिए PREM SANATAN TV।